हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल सरकारी भारत में। तो जैसा कि आप सभी को पता ही है, Compound Interest की क्लास चल रही है अपनी, और आप अगर सीरियस कैंडिडेट हैं और डेली प्रैक्टिस करते हैं, सबसे बड़ी बात है कि अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो आप इस चैनल पर आइएगा, वरना आपकी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप डेली पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं, पढ़ना चाहते हैं, यहाँ से आप अपना सिलेक्शन लेना चाहते हैं, सबसे बड़ी बात यह है मैथ्स में अपना स्कोर बेहतर करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जुड़िएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। आज का जो अपना टॉपिक है आपको पता ही है, Compound Interest, सिंपल इंटरेस्ट मैंने आपको कंप्लीट पढ़ा ही दिया है। इसके बाद बात आती है Compound Interest की। तो सिंपल इंटरेस्ट जिन्होंने नहीं देखा वो प्लेलिस्ट में जाके सारी वीडियो डली हुई हैं, सात से आठ वीडियो हैं, सभी के सभी देख लीजिएगा। Compound Interest की अगर जिसने वीडियो नहीं देखी है मेरा पार्ट वन, तो हो सकता है उसको थोड़ा सा कम समझ में आए यहाँ पर, ठीक है। तो जिन स्टूडेंट ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखे तो आप उनको जाकर पहले देखिएगा। आज बात करते हैं Compound Interest की, सीआई की बात करते हैं। तो सीआई का Part-02 पढ़ाने वाला हूं, ठीक। और जैसा कि आप सभी को पता ही है, कम से कम बीस पार्ट आएंगे Compound Interest के। फिर आप उसके बाद चाहे कोई सी भी किताब हो, किरण की बुक हो, राकेश यादव रीडर्स पब्लिकेशन, कोई भी, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा, लेकिन कोई भी बुक हो वहां से आप क्वेश्चन लगाइएगा, मिनटों में, मिनटों में नहीं सेकंड्स में आप क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। तो आज का पहला सवाल देखते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि अगर सोलह हजार रुपये की राशि को, अगर प्रिंसिपल है सोलह हजार रुपये, कितना है सोलह हजार रुपये, मूलधन कितना है सोलह हजार रुपये है, पाँच प्रतिशत की दर से, कितना फाइव परसेंट का रेट से, पाँच प्रतिशत की दर से दिया जाता है, तो तीन वर्ष का टाइम है, थ्री इयर्स, थ्री इयर्स का सिंपल इंटरेस्ट क्या होगा, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है कि Compound Interest क्या होगा। आपसे दो क्वेश्चन पूछे गए, दो क्वेश्चन कौन से हैं, सिंपल इंटरेस्ट पूछा, Compound Interest पूछा, प्रिंसिपल दे रखा है, रेट दे रखी है और टाइम दे रखा है। तो प्यारे साथियों, आप इसमें अगर फॉर्मूला लगाने की कोशिश करते हैं तो हो सकता है आपका आंसर आ जाएगा, लेकिन दिक्कत कब आती है, जब इनके आपस में डिफरेंस पूछने लगता है। देखिए आपको क्या करना है, सबसे पहले एक छोटा सा टेबल बनाना है। पूरा का पूरा Compound Interest इस छोटे से टेबल में सिमट जाता है, आपको कुछ नहीं करना, टेबल बनाना है। तो टू ईयर का उन स्टूडेंट ने जिन्होंने नहीं देखा है, आप प्रीवियस वीडियो जरूर देखिएगा। फर्स्ट ईयर की बात करते हैं, यहाँ पर first year C I S I, second year C I S I, और third year C I S I. यहाँ पर हम बात करते हैं सिंपल इंटरेस्ट की और यहाँ पर बात करते हैं Compound Interest की। बहुत आसान तरीके से समझिएगा। वन ईयर का जो सी आई होता है, वन ईयर का एस आई जो होता है वो बराबर होता है वन ईयर के सी आई के। किसके बराबर होता है? वन ईयर के सी आई के बराबर होता है। यानी कि एक साल का सिंपल इंटरेस्ट एक साल के Compound Interest के बराबर होता है। एक वर्ष का साधारण ब्याज एक वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज के बराबर होता है। चक्रवृद्धि ब्याज होता क्या है? ब्याज पर दिया गया ब्याज होता है। तो एक साल के तो दोनों बराबर होते हैं भैया, होते हैं कि नहीं? तो आप एक बात बताइएगा, एक साल का सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है? तो सिंपल इंटरेस्ट होता है एक साल का प्रिंसिपल इंटू रेट परसेंट, यही तो होता है प्रिंसिपल इंटू रेट परसेंट। तो एक साल का एसआई कितना होगा? तो एसआई आएगा वन ईयर का सोलह हजार का पाँच परसेंट। कितना होगा? सोलह हजार का पाँच परसेंट। डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल आउट, सोलह पंजे अस्सी और ये कितना होगा? आठ सौ रुपये। तो एक साल का साधारण ब्याज कितना निकला? आठ सौ रुपये निकला। एक साल का अगर साधारण ब्याज आठ सौ रुपये है तो एक साल का साधारण ब्याज सिंपल इंटरेस्ट वन ईयर के सीआई के बराबर होता है। यानी कि सीआई कितना होगा? सीआई भी आपका आठ सौ रुपये ही होगा। किसी भी स्टूडेंट को कोई समस्या? और जो सिंपल इंटरेस्ट होता है, एसआई होता है, साधारण ब्याज होता है, वो प्रत्येक वर्ष के लिए समान होता है। तो अगर आठ सौ रुपये यहाँ है तो आठ सौ यहाँ भी होगा, आठ सौ यहाँ है तो आठ सौ ही यहाँ होगा। यानी कि प्रत्येक वर्ष के लिए साधारण ब्याज समान दर पर बराबर होता है। इसके बाद बात करते हैं Compound Interest की। तो जो सीआई है एक साल के एसआई के बराबर होता है, ठीक। इसके बाद जो दूसरे साल का सीआई होगा, दूसरे साल का सीआई होगा तो वो होगा फर्स्ट ईयर का एसआई, फर्स्ट ईयर का सीआई पहले साल का सीआई प्लस ब्याज पर ब्याज। देखिए चक्रवृद्धि ब्याज का मतलब क्या होता है? ब्याज पर भी आपको ब्याज दे, देना पड़ेगा। सिंपल फॉर्मेट में आप ऐसे समझिए। तो आठ सौ रुपये तो आपको दूसरे साल भी देने होंगे, लेकिन इस आठ सौ का पाँच परसेंट ब्याज भी देना होगा। कितना देना होगा? पाँच परसेंट, क्योंकि जो आठ सौ था वो आपका क्या था? ब्याज था, और उस ब्याज पर भी आपको ब्याज देना होगा। यानी कि सीधी सीधी बात है आठ सौ इंटू फाइव परसेंट, परसेंट उठाएंगे हंड्रेड का डिवाइड, तो यानी कि आठ, ये कितना होगा? चालीस रुपये। यानी कि आपको चालीस रुपये ब्याज के रूप में भी देने होंगे। किसी भी स्टूडेंट को कोई समस्या, कोई प्रॉब्लम? अगर प्रॉब्लम है कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, हम दूर करेंगे। बात करते हैं तीसरे वर्ष का, तीसरे साल का सीआई कितना होगा? तो जो आपने एस सी आई दूसरे साल का है वो तो आपको देना ही पड़ेगा, जो दूसरे साल का सीआई है वो तो आपको देना ही पड़ेगा, लेकिन ब्याज पर ब्याज भी तो देना पड़ेगा। इसका मतलब 800 पर आपको 5% का ब्याज तो देना पड़ेगा और 40 रुपये भाई आपको 5% का ब्याज देना होगा। ब्याज पर ब्याज, इस बात को समझिए, इससे पूरा Compound Interest खत्म हो जाएगा आपका। 800 रुपये पर 5% ब्याज कितना होता है तो 40 होगा, प्लस 40 का 5% तो 40 का 5%, 5% को उठाओ 100 का गुणा 100 का भाग, अच्छा जी एक जीरो से एक जीरो कट गया, तो ये कितना हुआ चार पंजे बीस बटा दस, यानी कि इससे इसे कैंसिल कर दो, यानी कितना बना 2 रुपये बना। यानी कि आपको यहाँ पर कितना ब्याज देना पड़ेगा, 2 देना होगा। बात समझ में आई। अब एक बात बताइए मुझे, 3 ईयर के लिए अगर कंप्लीट देखने की कोशिश करें, 3 ईयर के लिए कंप्लीट देखने की कोशिश करें तो आपको कुल मिलाकर सिंपल इंटरेस्ट कितना देना पड़ा भैया, तो आपको कुल मिलाकर सिंपल इंटरेस्ट 800, 800, 800 यानी कि 2400 रुपये देना पड़ा। कितना, 2400 रुपये। और आपने कुल मिलाकर सीआई कितना दिया, कुल मिला के सीआई कितना दिया, तो वो सीआई दिया आपने 800, 800, 800, 2400, 40, 40, 40, 120 यानी कि 2520, और ये 2 रुपये यानी कि 2522 रुपये। कितना दिया, 2522 रुपये, 2522 रुपये दिया। तो 3 साल का साधारण ब्याज 2400 रुपये होगा और 3 साल का Compound Interest चक्रवृद्धि ब्याज आपका 2522 रुपये होगा। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा और आप बेहतर तरीके से समझ भी रहे होंगे। ठीक, मेरा उद्देश्य यहाँ पर शोरगुल करने का नहीं है, मेरा उद्देश्य है कि कम समय में आपको ज़्यादा चीज़ें समझ में आई। ठीक, तो आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। इसको मैं अभी और शॉर्ट करने वाला हूँ, ये तो बताया है, लेकिन इसको और भी शॉर्ट करेंगे क्योंकि टाइम को हमें सेव करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन किस टाइप का है, अगर आप लोग नोट करना चाहते हैं तो मैं थोड़ा सा इसको छोड़ देता हूं। चलिए पूरा ही हटा देते हैं, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ओके, चलिए अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन बहुत आसान से आसान से क्वेश्चन इसमें हालाँकि पूछे गए हैं और एग्जाम में भी आपसे ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन क्या है, सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे कि अगर प्रिंसिपल दे रखा है कितना, प्रिंसिपल दे रखा है कितना, दस हजार रुपये, कितना, दस हजार रुपये है। अगर मूलधन दस हजार रुपये है तो दस प्रतिशत की वार्षिक ब्याज की दर से, टेन परसेंट की वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का टाइम कितना है, टू इयर्स, दो वर्ष का, टू इयर्स का Compound Interest क्या होगा। अब आप इस क्वेश्चन को चुटकियों में कर देंगे मेरे हिसाब से। बोलिए कोई दिक्कत? अभी इस क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमाते हैं। घुमाते कैसे हैं कि दस हजार रुपये का दस परसेंट की रेट से एक वर्ष तिहत्तर दिन का सीआई कितना होगा? कितना? एक वर्ष तिहत्तर दिन का। तो अगर टाइम को हम कर दें वन ईयर सेवेंटी थ्री डेज, तो सीआई क्या होगा? आपसे क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है, दोनों क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि एक वर्ष का सीआई कितना होगा, सॉरी दो वर्ष का सीआई कितना होगा और एक वर्ष सेवेंटी थ्री डेज का सीआई क्या होगा। तो आपको कुछ नहीं करना, अपना टेबल बनाना है बाकायदा। आइए और अपना टेबल को फरमाइए, टेबल को सजा देना है बड़े प्यार से। ये ऐसा ही होगा आपका, ये सीआई होगा। ये फर्स्ट ईयर की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर और ये सेकंड ईयर की बात कर रहे हैं। ठीक, अब बात कीजिए एक वर्ष का जो सीआई होता है, एक वर्ष का एसआई जो होता है, साधारण ब्याज एक वर्ष का क्या होता है, प्रिंसिपल इंटू रेट परसेंट, यानी कि दस हजार का दस परसेंट, दस परसेंट का मतलब सौ का भाग जीरो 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 जीरो, यानी कि कितना होगा एक हजार रुपये। कितना होगा एक हजार रुपये, यानी कि पहले वर्ष का साधारण ब्याज आपका एक हजार होगा। और आपको पता है कि एक वर्ष का साधारण ब्याज एक वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज के बराबर होता है, तो ये भी क्या होगा एक हजार रुपये। और आपको ये भी पता है कि प्रत्येक वर्ष का साधारण ब्याज समान होता है, यानी कि ये कितना होगा एक हजार रुपये ही होगा। बोलिए कोई दिक्कत किसी स्टूडेंट को? अब एक बात बताइए, दूसरे वर्ष का ब्याज पूछ रहा है, भैया पहले वर्ष का ब्याज साधारण ब्याज के बराबर होता है, हमने माना, लेकिन दूसरे वर्ष का जो ब्याज होता है वो क्या होता है, ब्याज पर ब्याज लगेगा, यानी कि आपको एक हजार रुपये तो देना होगा, लेकिन इस एक हजार पर आपको कितने परसेंट का सर, आपको दस प्रतिशत का ब्याज लगेगा, यानी कि एक हजार का दस परसेंट कितना होगा, सौ रुपये। तो टोटल मिलाकर अगर देखें तो दो वर्ष का एसआई कितना हो गया, दो हजार रुपये। दो वर्ष का Compound Interest कितना हो गया, तो कुल मिलाकर इक्कीस सौ रुपये। कितना हुआ, इक्कीस सौ रुपये, यानी कि दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज आपका इक्कीस सौ रुपये होगा। कितना होगा, इक्कीस सौ रुपये होगा। अब बात करता है एक वर्ष तिहत्तर दिन का क्या होगा, तो वन ईयर का आप इसको ऐसे नहीं लिख सकते, आप इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं कि वन ईयर plus seventy three days, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब 73 डेज का मतलब ईयर में चेंज करना है, यानी कि 73 डेज, इसको ईयर में चेंज करने के लिए आपको क्या करना होगा, 365 से डिवाइड लगाना होगा। कितने से? 365 से। तिहत्तर से तीन सौ पैंसठ कटेगा एक बटा पाँच बार, यानी कि वन बाई फाइव ईयर। कितना? वन बाई फाइव ईयर्स। तो एक बात बताइए मुझे, वन बाई फाइव ईयर्स का मतलब क्या हो गया? वन, इसका मतलब हो गया one year plus one by five years. बोलिए कोई दिक्कत, कोई समस्या किसी स्टूडेंट को? तो एक साल का चक्रवृद्धि ब्याज कितना है? एक साल का चक्रवृद्धि ब्याज है एक हजार रुपये। कितना है? एक हजार रुपये plus one by five years का क्या होगा? दूसरे साल का बात करेंगे, हमने पहले साल का बात किया सी आई, अब दूसरे साल, दूसरे साल में जाना है वन बाई फाइव ईयर। दूसरे साल का टोटल कितना है? ग्यारह सौ और उसका वन बाई फाइव, तो पाँच से कैंसिल कर देंगे, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, जीरो, कितना होगा? दो सौ बीस रुपये। टोटल मिला के अगर बात करें तो ये कितना बनेगा? बारह सौ बीस रुपये बनेगा। कितना? बारह सौ बीस रुपये बनेगा और यही इस सवाल का आंसर होगा। बोलिए कोई दिक्कत किसी स्टूडेंट को? अब आपसे क्वेश्चन क्या पूछता? क्वेश्चन मैं देखिए आपको क्वेश्चंस के साथ खेलना सिखा रहा हूं, आपको सवाल सिखाना मेरा मकसद नहीं है कि ये सवाल आपका हो गया मेरा काम हो गया। मेरा काम है कि आपको क्वेश्चंस के साथ खेल खिलाना। अब देखिए कैसे आपसे क्वेश्चन पूछता, सेकंड ईयर का, सेकंड ईयर सीआई और एसआई का डिफरेंस कितना होगा? क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है। सोचिए आपके पास कुछ भी ना हो और ये डाटा हो कि दस हजार रुपये दस परसेंट की वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष के लिए दिए जाते हैं, तो द्वितीय वर्ष के लिए सीआई और एसआई का अंतर क्या होगा? आपसे पूछ सकता है। आप करके देखिए आपको कितना डिफिकल्ट लगेगा आपके अपने फॉर्मूले से। आप एक बात बताइए, दो वर्ष का जो सीआई और एसआई का डिफरेंस होगा, तो दो वर्ष का सीआई और एसआई, सीआई कितना है, एसआई कितना है, एक हजार रुपये, और सीआई कितना है, एक हजार प्लस सौ रुपये, यानी कि टोटल मिला के ये तो हो गया, ये तो हो गया ग्यारह सौ रुपये और ये हो गया एक हजार रुपये, तो कितना बचा, सौ रुपये बचा। तो यही आपका सेकंड ईयर का सीआई और एसआई का डिफरेंस होगा। यानी कि आप यहाँ से एक हज़ार से एक हज़ार कैंसिल आउट कर दीजिए, वन, हाँ, वन हंड्रेड रुपीज़ फिर भी बचेंगे, एक सौ रुपये। तो यही आपसे पूछा गया है, आपको क्वेश्चंस के साथ खेलना सीखना होगा। कैसे सीखना होगा वो समझिए अगले क्वेश्चन के साथ। मैं थोड़ा सा इस क्वेश्चन को और घुमाने की कोशिश करूंगा। एक क्वेश्चन के साथ मैं कोशिश करूंगा कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हो पाएँ।
अपने जितने भी दोस्त हैं आप उनको जोड़ना चाहते हैं तो जोड़िए, नहीं जोड़ना चाहते हैं तो आप फिर भी जोड़िए। मेरा सजेशन यही होगा, क्योंकि अपना परिवार जितना बड़ा होगा, आज अपना परिवार बीस हज़ार को क्रॉस कर चुका है, सोचिए जब अपना परिवार पचास हज़ार को क्रॉस करेगा तो मैं आपके लिए कितना बेहतर तरीके से बेहतर कंटेंट के रूप में चीज़ें लेकर आने वाला हूँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है चौंसठ सौ रुपये की धनराशि को, यानी कि प्रिंसिपल कितना दे रखा है, six four double zero rupees. चौंसठ सौ रुपये की धनराशि को जब साढ़े बारह परसेंट की रेट से, कितना, साढ़े बारह परसेंट की रेट से दिया जाता है तो दो साल का सीआई क्या होगा? पहला क्वेश्चन तो यह है टू ईयर का, यानी कि ऐसे बोल सकते हैं टू ईयर का टाइम दे रखा है, टू ईयर सीआई क्या होगा। अभी मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा सा और बढ़ाऊंगा, धीरे धीरे इसके लेवल को बढ़ाते जाऊंगा। आप एक बात बताइए मुझको, एक बात बताइए, दो ईयर का सीआई पूछा है, टू ईयर का सीआई ही तो पूछा है, हमको अपना टेबल बनाने से मतलब होता है, हमने अपना टेबल बना लिया। बोलिए कोई दिक्कत किसी स्टूडेंट को? अच्छा जी, एक बार चेक कर लेता हूँ वीडियो चल रहा है कि नहीं। एक्चुअली में होता क्या है, मैं अकेला हूँ और मैं ही वीडियो बना रहा हूँ, रूम में कोई नहीं है, तो इस वजह से एक बार चेक करना ज़रूरी होता है। देखिए फर्स्ट ईयर का सीआई, फर्स्ट ईयर सीआई और सेकंड ईयर का भी चेक कर लेते हैं। देखिए मैं एसआई को साथ लेके चल रहा हूं ताकि आपको डिफरेंस वाली बातें भी समझा सकूं। पहले वर्ष का जो सिंपल इंटरेस्ट है, दूसरे पहले वर्ष का Compound Interest, दूसरे वर्ष का सिंपल इंटरेस्ट और दूसरे वर्ष का Compound Interest. पहले वर्ष का सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है, रेट इनटू प्रिंसिपल, यानी कि चौंसठ सौ का साढ़े बारह परसेंट। आपको पता होगा साढ़े बारह परसेंट की वैल्यू क्या होती है, तो साढ़े बारह परसेंट की वैल्यू होती है, आप लिख सकते हो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट की वैल्यू होती है वन बाई एट, आप लोग याद कर लीजिएगा। ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट की वैल्यू क्या होती है, वन बाई एट होती है। ठीक है जी सर। देखिए चौंसठ सौ गुणे ट्वेल्व परसेंट की वैल्यू वन बाई एट, आठ से निपटा दीजिए, आठ अट्ठे चौंसठ डबल जीरो, यानी कि कितना निकला, आठ सौ रुपये निकला। एक वर्ष का सी आई, एक वर्ष का एस आई कितना है, तो एक वर्ष का एस आई है आठ सौ रुपये। एक वर्ष का सी आई कितना होगा, तो भी आठ सौ रुपये होगा, क्योंकि प्रत्येक वर्ष का साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज के बराबर होता है। प्रत्येक वर्ष का, सॉरी प्रत्येक वर्ष का नहीं, पहले वर्ष का, प्रथम वर्ष का साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज के बराबर होता है। तो जो प्रत्येक वर्ष का जो सिंपल इंटरेस्ट है वो तो आपस में बराबर होता है, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब चक्रवृद्धि ब्याज की जैसी उसकी परिभाषा वैसा उसका कम। चक्रवृद्धि ब्याज का मतलब ब्याज पर ब्याज लगेगा, यानी कि आपको आठ सौ रुपये तो देने होंगे, लेकिन जो आठ सौ रुपये हैं इस पर भी तो ब्याज लगेगा, तो आठ सौ पर कितना ब्याज लगेगा? साढ़े बारह परसेंट का ब्याज लगेगा। कितने का? साढ़े बारह परसेंट। भैया साढ़े आठ सौ का साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट की वैल्यू एक बटा आठ, आठ से कैंसिल करो तो कितना बनेगा? सौ बनेगा। कितना बनेगा? सौ बनेगा। कुल मिलाकर सी आई कितना हो, एस आई कितना हो गया? तो ये हो गया सोलह सौ रुपये और ये हो गया सी आई आठ दूनी सोलह सौ और सौ सत्रह सौ रुपये। कितना हो गया? ये सोलह सौ रुपये होगा और ये सत्रह सौ रुपये होगा। बात समझ में आई कि नहीं? अब आपसे क्वेश्चन क्या पूछा है, दो वर्ष का सी आई कितना होगा? तो दो वर्ष का जो सी आई है वो कितना होगा? सत्रह सौ रुपये होगा। भूलिए कोई दिक्कत किसी स्टूडेंट को। अब आपसे पूछ सकता है वन ईयर फोर्टी सिक्स डेज का, वन ईयर फोर्टी सिक्स डेज का सी आई क्या होगा? तो एक बात बताइए, पहले वर्ष का सी आई कितना है? पहले वर्ष का, पहले वर्ष का सी आई है आठ सौ रुपये, यानी कि आठ सौ रुपये। बचे कितने? Forty six day. Forty six day को आप थ्री सिक्सटी फाइव से डिवाइड करेंगे तो ये किसमें चेंज हो जाएगा? ईयर में बदल जाएगा। फोर्टी सिक्स डेज को अगर आप ईयर में चेंज करेंगे तो थ्री सिक्सटी फाइव का डिवाइड करना होगा। अच्छा जी, ये किसमें काउंट होगा? ये दूसरे वर्ष में काउंट होगा, क्योंकि पहले वर्ष का तो आपने पहले ही लिख दिया। अब ये फोर्टी सिक्स डेज किसमें आ गए? सेकेंड ईयर में आ गए। सेकेंड ईयर का ब्याज कितना है? सेकेंड ईयर का चक्रवृद्धि ब्याज है टोटल आठ सौ और सौ नौ सौ रुपये। तो यानी कि इसका सीधा मतलब हो गया आपको क्या सॉल्व करना है, forty six by three sixty five into नौ सौ रुपये। कितना? नौ सौ रुपये। अब एक बात बताइए, अब एक बात बताइए, इसको कैंसिल आउट करके देख सकते हैं। तो ये कटेगा दो बार और ये कटेगा पांच बार। आप कैंसिल आउट कर लीजिएगा। पाँच से कैंसिल करेंगे तो ये कितना बनेगा? अठारह पंजे नब्बे है, यानी कि एक सौ अस्सी। कितना बनेगा? एक सौ अस्सी बनेगा। और ये दोनों मिलके कितना बनाएंगे तो जीरो अठारह दूनी छत्तीस, यानी कि तीन सौ साठ रुपये। कितना बनेगा? तीन सौ साठ रुपये। यानी कि आठ सौ को आपको तीन सौ साठ रुपये और देना होगा। कुल मिलाकर कितना हो गया? ग्यारह सौ। कुल मिलाकर कितना हो गया? ग्यारह सौ साठ रुपये हो गया। कितना हुआ? ग्यारह सौ साठ रुपये हो गया इसका आंसर। बोलिए किसी भी स्टूडेंट को कोई समस्या? लेकिन इसी सवाल को आपसे पूछता, वो आपसे क्या बोलता? आपसे क्वेश्चन बोलता कि भैया वन ईयर अगर टाइम वन ईयर थ्री मंथ का हो, वन ईयर थ्री मंथ्स का हो, तो एक बात बताइए वन ईयर का कितना होगा? वन ईयर का होगा आठ सौ रुपये।
Plus three month, three month को आप ईयर में चेंज कीजिए, मंथ को ईयर में चेंज करेंगे तो ट्वेल्व का डिवाइड लगा दीजिए यहाँ पर। अरे डे को अगर ईयर में चेंज करते हैं तो 365 का, और मंथ को ईयर में चेंज करना है तो आपको ट्वेल्व से डिवाइड लगाना होगा, यानी कि क्या होगा, वन बाई फोर होगा। क्या होगा, one by four. Second year का कितना है, नौ सौ टोटल। सेकेंड ईयर का सीआई कितना है, आठ सौ और सौ, नौ सौ, उसका वन बाई फोर ईयर का निकालना है आपको उसमें, तो आप इसे भी कैंसिल आउट कर सकते हैं। आठ सौ प्लस दो से कैंसिल करेंगे दो, और ये होगा साढ़े चार सौ। दो से कैंसिल करेंगे तो टू टू फाइव, यानी कि दो सौ पच्चीस। कुल मिला के कितना हो गया, एक हज़ार पच्चीस रुपया। कितना हो गया सर, एक हज़ार पच्चीस रुपये हो गया। तो आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है, आपसे क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है और समझिए। आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है, ये भी क्वेश्चन तो पूछ सकता है आपसे कि सेकंड ईयर का, सेकंड ईयर सीआई और एसआई का डिफरेंस क्या होगा, ये भी तो पूछ सकता है। तो आप बताइए सेकंड ईयर का सीआई और एसआई का डिफरेंस क्या होगा, 800 से 800 कैंसिल आउट, बचे कितने, 100 रुपये बचे। तो आप सीधा छाप दोगे यहीं पर 100 रुपये होगा। एक क्वेश्चन था, मैंने कितने तरीके से टैकल करना सिखाया आपको, बहुत अच्छे अच्छे मेथड से सिखाया। ऐसा नहीं है कि ये क्वेश्चन आपको, अगर आप इस तरीके से करेंगे क्वेश्चन को तो वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा आसान तरीके से होगा, क्योंकि पूरा का पूरा Compound Interest इसी टेबल के अंदर समाया हुआ है, इससे बाहर कुछ नहीं पढ़ाने वाला मैं। ठीक, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आप लोग रेस्पॉन्स दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कैसा आपको वीडियो लगा, आपको क्या समझ में आया या नहीं आया, आपके क्वेश्चंस का आंसर आना जरूरी है। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए स्क्रीन पर आप देखते रहिए। आप लोग शेयर नहीं करते भाई, आप लोग शेयर नहीं करोगे तो मुझे मोटिवेशन कौन देगा? आपको मोटिवेशन तो मैं दे ही रहा हूं, लेकिन मुझे मोटिवेशन कौन देगा ये मैं नहीं समझ पा रहा हूं, क्योंकि मुझे मोटिवेशन तो सिर्फ आप लोगों से मिल सकता है, आपके रेस्पॉन्स से मिल सकता है। तो आप लोग अपना रेस्पॉन्स दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा आपको कैसा लगा वीडियो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अगर हम सक्सेसिव से क्वेश्चन को करना स्टार्ट करें तो भी हम कर सकते हैं। अब मैं अपने रंग में आना स्टार्ट हो जाऊंगा, यानी कि थोड़ा-थोड़ा अपने लेवल को बढ़ाता जाऊंगा। अगर प्रिंसिपल दस हजार रुपये है, कितना है, दस हजार रुपये है। अगर प्रिंसिपल आपसे बोला है दस हजार रुपये है, दस प्रतिशत की दर पर, यानी कि रेट दे रखी है टेन परसेंट की, और ये टाइम दे रखा है टू ईयर का, कितना? टू इयर्स का आपको टाइम दे रखा है। अब आपसे पूछा क्या है, सी आई क्या होगा? क्या पूछा है? सी आई। अभी तो मैंने ये क्वेश्चन करा रखा है, लेकिन अब इस क्वेश्चन की औकात दिखाने वाला हूं। कैसे औकात क्या, वो समझिए। सबसे पहले हम इसको करेंगे अपने मेथड से। रेट कितनी दे रखी है? रेट दे रखी है टेन परसेंट की। टेन परसेंट का मीनिंग क्या होता है? One by ten. Ten percent का मीनिंग क्या होता है? One by ten. इसका मतलब ये हो गया कि अगर प्रिंसिपल दस रुपये था, अगर प्रिंसिपल दस रुपये है तो रेट आपकी कितनी है? एक है। अगर प्रिंसिपल दस है तो आपकी रेट कितनी है? एक है। इसका मतलब ये निकलता है साधारण ब्याज, ऐसे बोल सकते हैं ब्याज एक है। आप ऐसे बोल दीजिए इंटरेस्ट एक है। कितना? इंटरेस्ट एक है। बात समझ में आई? अगर आपका प्रिंसिपल टेन है तो इंटरेस्ट आपका एक होगा। इसका मतलब प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो निकाल सकते हैं। प्रिंसिपल अगर आपका दस है तो अमाउंट आपका क्या होगा? दस और एक ग्यारह होगा, क्योंकि प्रिंसिपल में इंटरेस्ट को जोड़ेंगे तभी तो अमाउंट निकलेगा। तो ये तो हो गया वन ईयर के लिए। किसके लिए? वन ईयर के लिए। तो भैया सेकंड ईयर के लिए क्या करना होगा? वन ईयर के लिए ये हो गया तो सेकंड ईयर के लिए भी ऐसे ही सेम रहेगा। सेकंड ईयर अगर एक साल दस परसेंट का मीनिंग एक बटा दस, प्रिंसिपल अगर आपका दस है तो इंटरेस्ट कितना होगा? एक होगा। प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो देखें तो प्रिंसिपल अगर दस है तो अमाउंट आपका ग्यारह, प्रिंसिपल दस है तो अमाउंट ग्यारह। अगर हम इसको सॉल्व कर लें, टेन टेन जा हंड्रेड रेशियो इलेवन इलेवन जा वन ट्वेंटी वन, टेबल से भी कराने वाला हूं। तो इसका मतलब ये हो गया सौ रुपये मूलधन था तो आपको एक सौ एक रुपये क्या हो गया, अमाउंट हो गया। यानी कि आपको इंटरेस्ट कितना मिला, आपको इंटरेस्ट मिला कितना, इक्कीस का। कितना मिला इंटरेस्ट, इक्कीस का इंटरेस्ट मिला। अच्छा, इक्कीस का इंटरेस्ट किस पे मिला, सौ पे मिला। इक्कीस का इंटरेस्ट किस पे मिला, सौ पे मिला। तो आप यहां से सी आई परसेंटेज भी निकाल सकते हैं। इक्कीस मिले और आपको कितने पे मिले, सौ पे मिले। परसेंट निकालने के लिए आपको हंड्रेड का मल्टीपल करना होगा, तो परसेंट से पर, सौ से सौ कैंसिल, आंसर आ गया ट्वेंटी वन परसेंट। क्या आ गया, ट्वेंटी वन परसेंट आपका आंसर आ गया। बोलिए किसी भी स्टूडेंट को कोई समस्या, क्या आपको समझ में आया या नहीं आया? दूसरा काम, आप इस सवाल को अगर ऐसे नहीं करना चाहते, आप चाहते हैं कि हम भैया इसको टेबल से ही करेंगे, तो आप इसको टेबल से भी कर सकते हैं। मैं टेबल बना देता हूं, ये टेबल बना दिया आपका।
ठीक, अगर आप ये बोल रहे हो कि ये फर्स्ट ईयर और ये आपका सेकंड ईयर, ये एसआई ये सीआई। फर्स्ट ईयर का एसआई कितना होगा? तो दस हजार का दस परसेंट कितना होगा? एक हजार रुपये। कितना होगा? एक हजार। यानी कि एसआई कितना हो गया टेन थाउजेंड का? हाँ जी, ये तो रहा आपका सीआई परसेंट, ये तो रहा आपका सीआई परसेंट। चलिए इस पर भी आएंगे। अगर आपको Compound Interest पूछ लेता है, यहाँ पर इसी सवाल में Compound Interest पूछ लेता तो Compound Interest क्या होगा? Compound Interest होगा कि आपको कितना मिला, दस हजार का, दस हजार का जो इंटरेस्ट है वो कितना है, इक्कीस है, इक्कीस परसेंट बोल सकते हो। कितना? इक्कीस परसेंट। आप इसको भले ही मत कीजिएगा। कितना है? इक्कीस परसेंट है, तो परसेंट को हटाओगे सौ का भाग डबल जीरो से डबल जीरो, यानी कि कितना हो गया? इक्कीस सौ रुपये हो गया। कितना हो गया? इक्कीस सौ रुपये हो गया। आप ऐसे समझिए, सौ रुपये अगर प्रिंसिपल था तो अमाउंट एक सौ इक्कीस रुपये, इक्कीस परसेंट का ब्याज मिला तो एक दस हजार का इक्कीस परसेंट कितना होगा? इक्कीस सौ रुपये। वही चीज़ यहाँ पर, ये कितना है पहले साल का? एक हजार रुपये। ये कितना है? एक हजार रुपये। ये कितना है? एक हजार रुपये। तो ये कितना होगा? एक हजार प्लस एक हजार का दस परसेंट कितना होगा? सौ। टोटल मिला के अगर बात करें तो एक हजार, एक हजार, दो हजार और सौ, इक्कीस सौ रुपये। यानी कि दो वर्ष का सी आई कितना होगा? इक्कीस सौ, और एस आई कितना होगा? इक्कीस सौ रुपये। आपका दो सॉरी दो हजार रुपये कितना होगा? दो वर्ष का साधारण ब्याज दो हजार रुपये और चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा? इक्कीस सौ रुपये होगा। अगर आप इस क्वेश्चन को ऐसे नहीं करना चाहते, आप इस क्वेश्चन को करना चाहते हैं कि भैया डायरेक्ट करना है मुझे, क्या करना है? डायरेक्ट। आप एक बात बताइए, एक हजार क्या हमने दो बार नहीं लिखा? एक यहाँ लिखा, एक यहाँ लिखा, दूसरा जो है वो सिर्फ एक ही बार लिखा है। टू ईयर के केस में बता रहा हूं। तो जो वन थाउजेंड है उसमें आपको टू का मल्टीपल कर दीजिए, दो हजार, और जो हंड्रेड है उसमें आप एक का मल्टीपल कर दीजिए, हंड्रेड। टोटल मिला के कितना हुआ? इक्कीस सौ रुपये। चाहो तो आप ऐसे भी कर सकते हो, इसको टेबल को अब छोड़ सकते हो। यानी कि दो वर्ष के लिए हमें दो एक का मल्टीपल करना होता है। दस परसेंट निकालिए, फिर ब्याज का भी दस परसेंट निकालिए, ऑटोमेटिकली टू वन का मल्टीपल कीजिए, आपका आंसर आपकी झोली में होगा। आप चाहते हो कि भैया मैं इसको ऐसे नहीं करना चाहता, मैं इसको अपने अलग मेथड से करना चाहता हूं, तो मैं उसको भी बता देता हूं।
अगर मैं इस क्वेश्चन को सक्सेसिव से करता, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो जो 10 परसेंट है, क्या है, 10 परसेंट है, वो दो साल के लिए लगा हुआ है, यानी कि पहले साल भी 10 परसेंट होता है और फिर उसके 10 बाद भी 10 परसेंट का ही आपको ब्याज लगाना होता है। यानी कि आपका जो सक्सेसिव का केस है, सक्सेसिव का जो केस है, सक्सेसिव केस, वो क्या होता है, A plus B plus A B upon hundred और टोटल का परसेंट। बोलिए यही तो होता है। तो पहले साल का ब्याज कितना रेट है, दस परसेंट का। दूसरे साल का कितना है, टेन परसेंट का। तीसरे साल का क्या है, दस गुणे दस बटा सौ, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, दस दस बीस और एक इक्कीस परसेंट। टोटल कितना निकला, इक्कीस परसेंट निकला। सर एक बात बताइए, दस हजार रुपये थे, उसका इक्कीस परसेंट निकाल दीजिए, डबल जीरो, तो कितना हो गया, इक्कीस सौ रुपये। अब मैंने एक सवाल को कितने तरीके से बताया, एक अभी मैंने हटाया, दो, तीन और ये चार। अभी मैं इस सवाल को एक दो तरीके से और समझाने वाला हूं। तो आपको कंप्लीट अगर पढ़ना है, कंप्लीट तरीके से पढ़ना है, तो आपको डेली के डेली क्लास में आना होगा। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा सीखेंगे, क्योंकि शिक्षा वह शेरनी का दूध है जो जितना पिएगा वो उतना ही दहाड़ेगा। अगर आपको दहाड़ना है तो इस शिक्षा रूपी शेरनी के दूध को पीना होगा। अगर ये शेर पढ़ाने के लिए तैयार है तो तुम्हें भी शेर बनना पड़ेगा। तो गाइज I hope आपको समझ में आ गया होगा और मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। मैं बड़े प्यार तरीके से धीरे धीरे आसान तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने जितने जितने भी दोस्त हैं, जितने भी दोस्त हैं तो भैया शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ठीक है, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत, take care, bye bye, love you to all. Share कीजिएगा भाई।